आगे हमारा तीसरा प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएँ अपरिमेय है। इसमें दे रखा है एक बटा रूट दो, सात रूट पाँच और छः प्लस रूट दो। इसमें तो हमें सिद्ध करना होगा कि एक और रूट दो का जो भाग है वो अपरिमेय है। यहाँ पर हमें सात रूट पाँच में ये ये सिद्ध करना है कि सात और रूट पाँच का गुणा है वो अपरिमेय, यहाँ पर छः और रूट दो का जो योग है वो अपरिमेय सिद्ध करना है। तो सबसे पहले हम एक बटा रूट दो को हल करेंगे। तो हम ये मान लेते हैं कि रूट दो जो है वो एक परिमेय संख्या है, रूट दो एक परिमेय संख्या है, ये हमने मान लिया। अगर ये एक परिमेय संख्या है तो इसे एक भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, यानी एक बटा रूट दो है उसे हम ए बटा बी के रूप में लिख सकते हैं। यहाँ पर ए और बी जो है वो सह अभाज्य गुणनखंड है, ए और बी सह अभाज्य पूर्णांक है। और इसके अलावा बी का जो मान है वो जीरो के बराबर भी नहीं है। अगर बी का मान जीरो हो जाएगा तो क्या होगा, ये राशि अनंत बन जाएगी। हमें रूट दो का मान सिद्ध करना है कि ये अपरिमेय है, तो हम क्या कर लेते हैं, इसका व्युत्क्रम कर देते हैं। समीकरण के दोनों पक्षों का व्युत्क्रम यानी कि इन्वर्स कर देंगे, अंश को हर बना देंगे, हर को अंश बना देंगे। एक समीकरण के दोनों पक्षों में समान क्रिया अप्लाई करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये रूट दो बराबर बन जाएगा बी बटा ए। अब हम इसके दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे। वर्ग करने पर ये बन जाएगा दो बराबर बी स्क्वायर बटा ए स्क्वायर, और इनका अब क्रॉस गुणा कर देते हैं तो ये बन जाएगा दो ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर। दो राशियाँ बराबर है तो वो बिल्कुल बराबर होती है, वैल्यू उनके बराबर ही होती है। अगर <clears throat> इस राशि के गुणनखंड में दो आ रहा है तो इसके गुणनखंड में भी दो आएगा, यानी कि दो ए स्क्वायर जो है वो दो से भाज्य है, दो ए स्क्वायर जो है वो दो से भाज्य है क्योंकि इसमें दो एक गुणनखंड है। अब इसके बराबर है बी स्क्वायर, तो इसलिए बी स्क्वायर जो है वो भी दो से भाज्य है। अगर बी स्क्वायर दो से भाज्य है तो अगर किसी संख्या के वर्ग में किसी का भाग जा रहा है तो संख्या में भी भाग जाता है, तो बी भी दो से भाज्य होगा। ये हमारी होगी समीकरण नंबर एक। हमें सिद्ध करना है कि एक बटा रूट दो अपरिमेय है। जब हमने इसकी व्युत्क्रम कर दिया तो ये रूट दो बन गया, यानी आप इसको इस प्रश्न के लिए भी कर सकते हो एक बटा रूट दो के लिए, और ये शुरू वाली एक लाइन हटा दें तो हमारा ये प्रश्न डायरेक्टली रूट दो के लिए शुरू हो गया है। ऐसा भी एक प्रश्न एग्जाम्पल में दिया हुआ है। तो आगे हम क्या करते हैं, बी का एक ऐसा मान मान लेते हैं जिसके अंदर हमें एक गुणनखंड दो हो, यानी कि बी के बराबर हम दो सी मान लेते हैं, और वो मान आएगा वो हम समीकरण एक में रख देंगे। ये हमारी समीकरण नंबर एक, ये वाली दो।
हमने मान लिया कि b के बराबर है दो सी, तो हमारे पास में पहले से समीकरण एक से कि दो ए स्क्वायर बराबर आ जाएगा, बी स्क्वायर था तो बी की जगह आ जाएगा दो सी स्क्वायर। दो ए स्क्वायर का दो ए स्क्वायर गएगा, इसका वर्ग कर देंगे दो का चार और सी का सी स्क्वायर, चार इस दो का कर देंगे पक्षांतरण, इधर गुणा में उधर जाके हो जाएगा भाग में, तो ए स्क्वायर बराबर आ जाएगा चार सी स्क्वायर बटा दो यानी कि दो सी स्क्वायर। अब ये दो सी स्क्वायर में गुणनखंड है एक दो, तो दो सी स्क्वायर दो से भाज्य है, दो सी स्क्वायर के बराबर है ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर में भी क्या होगा, एक गुणनखंड दो अवश्य आएगा क्योंकि संख्या बराबर है, इसलिए ए स्क्वायर भी दो से भाज्य है। अगर ए स्क्वायर दो से भाज्य है तो ए भी दो से भाज्य होगा। ये हमारी समीकरण नंबर हो गई तीन। तो हमने समीकरण दो में ये वैल्यू पाई थी कि जो बी है वो दो से भाज्य है, और समीकरण तीन में हो गया कि ए जो है वो भी दो से भाज्य है। तो अब देखो कि समीकरण दो व तीन से स्पष्ट है कि तीन से स्पष्ट है कि ए व बी का उभयनिष्ठ गुणनखंड दो है, परंतु हमने माना गया था कि ए और बी जो है वो सह अभाज्य पूर्णांक है, यानी कि इन दोनों में एक के अतिरिक्त कोई और गुणनखंड नहीं है। तो ये हमारी कल्पना का विरोधाभास हो गया। यह हमारी परिकल्पना कि ए व बी सह अभाज्य पूर्णांक है का विरोधाभास है। ये विरोधाभास क्यों हुआ? यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण परिकल्पना के कारण हुआ है, क्योंकि हमने माना तो ये था कि ए और बी जो है सह अभाज्य इन दोनों में एक के अतिरिक्त कोई गुणनखंड नहीं है, लेकिन अब ए और बी का एक गुणनखंड आ गया दो। तो जो हमने शुरू में माना था कि एक बटा रूट दो जो है वो परिमेय है, तो वो अब हमारा गलत हो गया, यानी कि एक बटा रूट दो है वो अपरिमेय है। तो इससे सिद्ध होता है कि एक बटा रूट दो एक अपरिमेय संख्या है।
दूसरा प्रश्न है सात रूट पाँच। तो हम मान लेते हैं कि सात रूट पाँच जो है वो एक परिमेय संख्या है। माना सात रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, तो सात रूट पाँच के बराबर दो पूर्णांक आ जाएंगे इस प्रकार से ए बटा बी, कि ए और बी जो है वो तो है सह अभाज्य पूर्णांक, दोनों में एक के अतिरिक्त कोई भी अन्य गुणनखंड नहीं है, और बी है वो जीरो के बराबर नहीं है, वरना ये वैल्यू अनंत बन जाएगी, तो ये परिमेय नहीं रहेगी। अब हम इसमें रूट पाँच का निकालते हैं मान, तो रूट पाँच बराबर क्या बन जाएगा, ए बटा में सात बी। अब हमारे पास में देखो कि ए बी और सात ये पूर्णांक है, और पूर्णांकों का जो है गुणा और भाग, पूर्णांकों के गुणा व भाग से बनी संख्या परिमेय होती है। पूर्णांकों से बनी हुई संख्याएं जो होती है वो क्या होती है, परिमेय। तो ये ए बटा में सात बी जो है वो एक परिमेय बन गया, इसलिए ए बटा में सात बी परिमेय संख्या है। अब ये दोनों क्या है, बराबर, ये वाली परिमेय है राइट साइड, तो लेफ्ट साइड क्या हो जाएगी, परिमेय। तो रूट पाँच भी परिमेय संख्या है। परंतु हम जानते हैं कि अगर किसी संख्या का वर्गमूल का चिन्ह लगा हो और उस संख्या के गुणनखंड नहीं होते हो तो वह एक अपरिमेय संख्या होती है। तो ये हमारी जो कल्पना है उसका विरोधाभास हो गया यहाँ पर कि रूट पाँच भी एक परिमेय संख्या है, परंतु हम जानते हैं कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो यह विरोधाभास क्यों हो गया? यह विरोधाभास हमारी गलत या त्रुटिपूर्ण परिकल्पना के कारण हुआ है, गलत परिकल्पना के कारण हुआ है। तो इससे सिद्ध होता है कि सात रूट पाँच जो है, इससे सिद्ध होता है कि सात रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। यही हमें सिद्ध करना था। आगे हमारा तीसरा प्रश्न है कि छः प्लस रूट दो। तो इसके लिए हम मान लेते हैं कि छः प्लस रूट दो एक परिमेय संख्या है। अपरिमेय सिद्ध करनी है, इन सभी को हम विरोधाभास विधि से हल करेंगे तो उनको हम उल्टा मान लेंगे जो दे रखा होगा। अपरिमेय दिया है तो हम इसको परिमेय मान लेंगे, और जब परिमेय मान लेंगे राशि को तो ये क्या बनेगी, एक भिन्न बन जाएगी। भिन्न के रूप में लिख सकते हैं ए बटा बी के रूप में। ए और बी जो है वो क्या है, सह अभाज्य पूर्णांक। यहाँ आप सह अभाज्य भी लिख सकते हो या दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड है वो एक के अतिरिक्त तो कोई और नहीं है। और बी की वैल्यू हमेशा नॉट इक्वल टू जीरो आएगी। अब इसमें हम रूट दो का मान निकालते हैं तो ये क्या बनेगा, ए बटा बी प्लस का छः इधर आके हो गया माइनस का छः, लघुत्तम लेंगे तो आ जाएगा लघुत्तम इनका बी ए माइनस छः बी। अब हमारे पास में ए बी और छः जो है वो क्या है, पूर्णांक। ए बी और छः पूर्णांक है। अगर ये दोनों पूर्णांक हैं तो ए माइनस छः बी बटा बी क्या होगा, पूर्णांक। ये दोनों पूर्णांक हैं तो इनकी जो भिन्न बन गई है वो भी क्या होगी, पूर्णांक। और पूर्णांकों से बनी हुई राशि हमेशा परिमेय होती है, तो इसलिए ए माइनस छः बी बटा बी परिमेय संख्या है। और इसके बराबर में क्या है, रूट दो, तो रूट दो भी क्या हो जाएगा, परिमेय। तो रूट दो भी परिमेय संख्या है। रूट दो परिमेय है, परंतु हम जानते हैं कि रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। परंतु हम जानते हैं कि रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। तो यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण परिकल्पना के कारण हुआ है। त्रुटिपूर्ण परिकल्पना यानी हमने मान क्या लिया, अपरिमेय संख्या क्या है, परिमेय। तो इससे सिद्ध होता है कि छः प्लस रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। यही सिद्ध करना था। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।